नमस्कार दोस्तों तो चलिए पिछले लेक्च्छरों में हमने यूपी-पीस का नया पैटर्न देख लिया था और उसका स्लिवर्स देख लिया था चलिए इस लेक्चर में बात करते हैं लो उत्तर फिर्देश प्रिलिम्स फरीक्ष्छा दोहजार वाहरे का सामने देन फिपर फष्ट का कि सॉल्व करते हैं इसका सॉलूशन देखते हैं पूर कि पुण्ड वरद्न भुक्ति ऊवस्ट सु मैं पुण्ड वरधन का लेक्थ कालिन थी लेक्षों में हुगा है इस अभिए रिख patches समराज्य में पुण्ड वरधन नाम की एक व्पिति थी जो पुंड देश के इंतरगत आती थी है इन ताम पट लेखों से ग्यात होता है कि लगवक समग उत्री बंग्याल या पुन्ड देश पुन्ड वरदन वुक्ती में सम्लित था और यह है चार्सो तैंतालीस इसवी से चार्सो पांसो तैंतालीस इसवी तक गुप्त समराज जकांग था यहां के सासक उफरिक महाराज क की उपादिधारन करते थे और इन्हें गुप्त नरेश नियुक्त करते थे दूसरा कुश्चन है मारा सुची एक को सुची दो से समलित करना है में सुची एक मैं हड़ाब पाईस इस्थल है और फिर उनकी स्थितित है तो इसमें सी ओप्सन से याद रखी इसकी डारेक्ट और राखी गड़ी है जो हर्याणा है तो याद रखे मानना जब मुकस्मी दैमाबाद महराष्ट कालीवंगा राजिस्तान राखी गड़ी हर्याण तीसरा कुश्चन है मारा इसमें सुची एक को सुची दो से सुमलित करना है बेदिक नदियां है और उनके आधिक नाव मे तो इसमें B option याद है B option सही है इनकी ब्याख्या दिखते हैं जो कुम्मा थी इसे आधुनिक नाम है इसका काबुल और जो परुश्चनी थी इसका नाम है रावी और सदा नीरा थी इसका नाम है गंड़क और सत्तूदी थी जो इसका नाम है सत्लज इसका नाम है काबुल और परुश्चनी थी इसका नाम है रावी शदा नीरा थी इसे गंड़क बूला जाता है सत्तूदी थी इसे सत्लज अंगला हमारा चौत्रा पुश्चन है निमलिकित में से कौन सा बहुत पवित इस्थल निरंजना नदी फरिस्थित है तो यह बहुत गया यह उप्सन सही है इसमें ग्रहत त्या करने के बाद सिद्धार्थ ने बैसाली के अलार कलाम से सांक दरसन की सिप्चली अलार कलाम सिद्धार्थ के फिथम गुरू थे सिद्धार्थ के फिथम गुरू थे अलार कलाम के बाद सिद्धार्थ ने राजगिर के रुद्ध कराम कराम उतने सिख्चागे कि उरुवेला में सिद्धार्थ को कोर्डिलन वक्पा भधीवा महानामा एवन असागी नामक पाच सादक मिले बिना अन्य जल गहड किये हुए छे बर्स की कठिन तफिस्या के बाद 35 बर्स की आई में बैसाग की पूर्णा की रात को बहुत गया में नरंजना नदी के किनार ग्यान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बौध के नाम से जाने लिए इस्थान बहुत गया कहला है बहुत ने अपना पितहम उद्धिस सारनात रिसी पतनम में दिया जिसे बहुत गयन्थों में धरम चक्रवर्तन कहा जाता है पांच वाकुष्चिन है मारा असो का समकाल तुर माल कहां करा जाथ है तो यह आप्शन सहीं में से का असोग के समकालिंग विस्ट के इकोड प्रमोक के कुछ की मोखर सासक नेम न थे सेरेन का अलिक सुन्दर मिस्ट का तुर मैं सीरिया का अंतियोग मैं सीडोनिया का आप तीकिनी एफिरस कम अ अंगला है हमारा छटबा कॉप्षिन निम्ले के यह में कौन एक साही सुमलित नहीं है तो इसमें याद रखिए करगपूर मंजरी यह की नहीं है मत्राइब क्या है तो ढ़िए और यो माल विकावी ने मित एक अलेट एक मुद्रा राक्षट विशाकादत्त जी कि एक सुन्द्रा अनन्द एक अस्वोस की अच्या की बात करें तो नागानन्द रतनावाली प्रिये दर्स का ये हैस की माल गावी मित्र कालीदास किया मुद् विशाकदत्त की बुद्ध चरे सूत्रालंकार शूंद्रानन्द अस्वोस किये याद रखे कर पूर मंजरी यह इसके लेका क्या है राजसेकर जी साथ्वा कुष्चियन में वह चोल लाजा कोन था जिसने स्रीलंका को फूर सुतंतिता दी और शिंगल राजकुमार के साथ अ मेंस्य दूंध राजल्राक्ट प्धितार हस राजन्द सांतित्यों के साथ ही और अग शुल कल था, प्शुमी चालोग चांद की और से दुल्लाक आ मूर का विम्हर युथ कमा दिःत् remo प्राजित हो ना परारा ये उतमे पराजित कुलोत के समय स्री लंका की राज़ बीजे वाहू ने अपनी सुतंता गोसित की किन्तु उसने स्री लंका में चोल विवाहू की समापती के पिती किसी कटूता का फिदर्शन नहीं किया तता अपनी पुत्री का विवाद स्री लंका की राजकुमार बीर फिम रुमाल के साथ कर दिया अंगला है हमारा आठवा कुश्चन है किसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीबा का नाम सरव प्रित्थम अंकित हुए तो डी अपसने अलाउदीन मसूद साहे अलाउदीन मसूद साहे अलाव दीन मसूत साइ के सिक्खे पर सर्वित्थम बगदाद के अंतिम खलीफा अलमुस्तिसीमा का नाम मुस्तिसीमा का नाम अंके थे तत्पष्चात इल्टुतमिस के सिक्खों पर भी बगदाद के अंतिम खलीबा का नाम अंके थे अंगला है हमारा नौबा कुछ से निम्लेकर में से कौन से संगम पतन पश्च्च्मी तट परिस्तित थे नीचे दीए के कूट में सही उत्तर चुनना है अपनको इसमें सी ओप्सन है तीन और चार मतलग तौंडी मुसीर दी इसकी बैक्षा दिखते हैं संगम काल में पश्च्मी तट के फिर मुख बंदर आगार नौरा तांडी मुसीरी और नेल सीडा आधी थे नीर फिरवाक एक अनसमुद्री बंदर गाय था जहां से पश्च्च्मी पश्च्च में कि अधिक घंटिश्च्ट था दसवा कुष्च्चन है निमलेकित में से कौन महाभारत के तेलगू अनुबातों के लिए बिख्या थे तो नीचे दिए गये कुट में सही चुनना है तो इसमें सी ओप्शन सही है तीन होचा नत्य और टिककन महाभारत का तेलगू अनुबा अब हमारा गयारवा कुष्चन है वह पिसित जैन आचार कौन थे जिन जिनको अकबर ने अकबर ने बहुत सम्मानित किया तो इसमें भी ओप्शन हरी विजय सूरी भी ओप्शन सही है तो याद रखिए इसमें इसकी व्याख्या देख लेते हैं अकबर हिंदु धरम से सब से दिक प्रभावित था है अकबर ने बलभाचार की पुत्त बिल्दा नाथ को गोकल और जयतपुरा की जागीर दी अकबर ने जैन धरम के आचार ह्री सिंग अरी विजय सूरी को जगत गुरु ततन चिन चंद्र सूरी को योगपिधान योगपिधान की उपादी दी अगनी पिच्चुलित करने का अधेश दिया अंगला हमारा वारवा कुछ निम्लेकित में से कौन जहां गीरी चितकार थे नीचे दीए कूर से सही उत्तर चुनना है तो याद रखिए इसमें ऑप्टन भी सही है दो और तीन अब अब अबुल हसन और आका रीजा इसकी प्याख्या दिख लेते हम लोग जहांगीर करकाल मुगल चितकल अक के चर्मुद करस का काल था जहांगीर ने हैराग के पिसेद चितकार अकारी जा के नितत्त में आगराग में एक चित्त्र साला की स्थापना की जहांगीर के काल में हस्त लिखेत गिरंतों की विसेद अबस्तु को चितकारी के लिए प्रयोग की पद्धिती को समाप करके उसके स्थान पर छवी चित्त्र प्राक्तिक दिख से इबंव्यक्तियों की जीवन से संबंदिश चित्रन की परंपरा की शुरुआत की जहांगी के समय मोगल चित्त साला में प्रिवेश किया था जहांगी के समय उसने बीजापुर के सुल्तान आदिल साय का चित्त बनाया था अब बात करते हैं लोग तेरवे कुष्टिन ओरंग जेब की मित्तियों के समय महराठा नेतत्तिक किसके हाथों में था तुर्य तारावाई डी ओप्सन सही राजाराम की वित्तियों के बाद उनकी उसकी विदभा पत्नी तारावाई ने अपने चार वर्सिये पुत्त सिव कुष्टिन लंदन में बैटिस इंडिया कंपनी के सब गठन के समय भारत काने मिलिकत में से कौन बात साय था तो यह आप्शन अकवार्ट कि इसकी ब्याक्षा दिखते हूं उन्हों यूरोपी कंपनियों में जिन्हों ने भारत में आकर अपनी व्यापारी कतीविधिया आरम की उनमें अंग्रेज सरवादिक सफल रहें अंग्रेजों की सफलता का कारण था कि इनका भारत शाय समूचे इस याई ब्यापार की ब्हारत आया अंद्रास निन्यान में इंगलेंड में एक मर्चेंट एडवेंचर शना मग्दल ने अग्रेजीश्ट इंडिया कंपनी अत्वादी गवरनर्न केंट कंपनी और मचेंट और टेरिंग इंटू दा इस्ट इंडिज इंडिज की इंडिज की इस्तापना की प्रताब अपनी सरकार के समर्थन है एक तुले लेनिन से मिलें भारत में चले हिजरत आंदूलन से जुड़े कई नितक कलांतर में अफगानिस्तान और तुर्ग मेंस्तान चले उन्होंने खुदा ही सेना की स्थापना की हमारा सुलावा कुश्चन है राजाराम मुहर्य राइक को राजा की उपादी किसने थी तो अकबर सेकंड ने बी ऑप्सन से राजारामन राय मुहर्य को भारत में पत्तिकारता का गदूत माने जाता है इन्होंने समाचर पत्तों की सुतंत्या का समर्द्न किया 1830 में मुगल वात्ताय को पर दिये ने राजा रामोण राय को राजा की उबादी के साथ अपने दूद के रूम में तत्कालिंग बेटिस समराट विल्लियम चर्थृत के दरवार में बेजा राय को इंगलेंड में समराट से मुगल बास्ताय को मिलने वाली पैंसन किया मात्रा को बढ़ाने पर बात्चीत करनी थी यही पर विश्टल में 27 सेप्टमबर 1833 को राय की मित्ती हो गई दो कि सबस्चनि ने राजा राम मुहन रहर्य को युग्दूद की उपादी धी है याद रहे उपादी ब्यूद से विश्ट Wisconsin तो राजा की उपादी दी कि आप चलिये अभी ऊप्साइजय को करी प्रितं किसकी इस्ताफ सब्सक्राइब तरह में डेविड हेयर के साथ कोलकाता में हिंदू कॉलेज की स्थाफना की फिसन अनुसाथ ने कोलेजों की स्थाफना इस पिकार में पोलेज मुसलिम एंगलो और इंटल कोलेज अठारा सो पचत्तर दिल्ली कोलेज अठारा सो चोवीश में अंगला हमारा सार्दा अधिनियम के अंतरगत लड़कियों एवं लड़कों की विवहाय की नियूंतम आयू रूमसा कितनी निर्धायत की गई तो भी आपसने चोदे एवं आयू की कन्याओं के विवाय पर पितिभंद लगा दिया गया तिलक ने एज ओफ कंसेंट एक्ट का विरूद करते हुए उसे भारती है सामाज मावलों में विदेशी हस्तिव हर्स्तिछेव माना उन्नीस सथीस में यह जोब कॉंसेट एक्ट को संसुदित कर शार्दा एक् है और यह भासा तो इसकी डारेक्ट विए इस में एससे सी उप्संस यह इसकी देख ले भारत प्रजात मिते घिंदी में था राष्ट मित में बगदे था उड़त हैουμε आतरा फ्रुजंत नाएक बंगाली देन्र स Edwards से किसी अंदोलनमे मैंलायों के घर की चार दीवाही से बाहर निकालें तो यह न सवदेशी आंद Fool h souls रूल आंदोलन चया सह गोंडोलन सभी ए अयग्ज्ञ अंदुलन सभी cob regret Сवध है सरफ मत्रमय सोदेशी यंदोलन में किछथा दिवाही से बाहर कोए निकाला कίο क किस अधनियम ने भारतियों को अपने देश के पिसासन में कुछ छिस साल लेने लेना संभव बनाया तो यह उप्शन से यह 1823 चार्टर एक्ट 1823 इसकी ब्याख्या देखते हैं लोग 1823 में चार्टर अधिनियम इसके द्वारा कंपनी के व्यापारी का दिकार पूर्दा समप्त कर दिये अ अब कंपनी का कार बेटिस सरकार की ओर से मात भारत का सासन करने लए गया बंगाल के गवर्णर जर्नेल को भारत का गवर्णर जर्नेल कहा जाने लगा भारतिये कानून का बरीकर किया गया तथा इस कार के लिए बिधी आयोग की निउक्ति की गई 1853 के चार्टर अधिनियम इस बेटर इस अधिनियम के द्वारा सेवाओं में नाम जदगी का सिद्धान समाप्त कर कंपनी के मत्पूर्पदों को पृतियोगी परिच्छाओं के आदार पर बनने की विवस्ता की गई अठारा सौ अधाओन इस बी का चार्टर अधिनियम की बात करें तो इसमें भारत का सासेयन कंपनी से लिकर बेटिस क्रावन के हाथ में सोप घया है बारत में मंत्री पद की विवस्ता की गई पंद्रह सदस्तों की भारत फरीशत का सेजन भारत ये मामलों परवेटिस संसत का सीधा ने इस्थाफित किया गया गए 1861 की बहुत सासना दीनियम की बात करने तो इसमें गवन्ने जनरेल की कारकारी परिश्चत का विस्तार किया गया विभागी ये प्रिडाली का प्रारम हुगा गवन्ने जनरेल को पहली बार व्रक रएप्रो पर्श्थमी सीमा प्रांत और पंजाब में विधान इस्थापिस कर सकती ही भाहरत के संविदानकी इथियास एक योग वर्तक क्योब इसमय भारत की सासन व्युस्ता के साथ भारतित औachмат करने का एकugen क्यूंब करने का वाइस रहा को अदिकार प्यलski गई रिवा किसी भारतियों कोई धर्म जर्द स्थान जाती और रंकिया धार पर कंपनी कि अधिन किसी पद पन्युक्ति से पंचिद नहीं किया जाएगा अंगलाय मोरा वाइस बेर आफ्टिय ने था कौन थे जो 1925 में सेंटल लेजिश लेटिव एसेंबली की अद्धिफ निर्वाचित हुए तो यह थे बिठ्थल भाई पटल बिठ्थल भाई पटल 1925 में सेंटल लेजिश कि अद्धिफ निर्वाचित हुए तेजवा कुष्ण है 1937 के चुनाओं के पश्चात यू पी के गठ्थित मंती मंदल के में किसको वित्थ विभाग सब्गया तो यह है रफी एहमद के दोवाई को 1937 में संपन प्रांतिय विधानसभा चुनाओं में कॉंग्रेस पाइट कांग्रेस अध्यक्ष है और यह अधिवेशन है तो चलिए हम लोग इसमें डारेक्ट वे आख्या देख लिए थे हैं सी ओप्षन वैसे सही है इसमें 12 कांग्रेस अम्य दिशमर 17 में मद्रास में संपन उगा इसकी अधिक्षता डॉक्तर एम ए अंसारी ने कि कानपूर में संपन उग इसकी अधिक्षता स्रोजनी नायडु नेहें कि कि इंक्यान्वा कांग्रेश सम्मिलेंघ फरवरी 1930 में हरी पुरवा में वें इसकी अध्यक्षिता सुवास्चेंद बहुस ने की ओच्पनवा कांग्रेश समुलेंच 1950 में नासिक में सुफण हुआ इसकी अध्यकुस्ताथ प्रोवसुत्तम दास्टंडन ने की तो याद रखिए दोस्तों यहां कि हिस्ट्री से लगवग है पच्चीस के करीर पच्चीस चपीस चौवीश ऐसी कुष्चन हर वार आती रहते हैं तो प्यारम एक परीक्षा में हमारा हिस्ट्री का वेट जाना है पच्चीस कुष्चन चौवीश पच्चीस कुष्चन आरम से इस पर अच्चे से कमाड़न देवीजी अब है हमारा भूग भारत का बूग बाहिनी नदियों में से कौन दो परवस्याणियों के बीच बैती है तो यह नर्वदा बी ओप्सन सही है इसकी ब्याख्या देखते है नर्वदा नदी बिंध्यांचल परवस्याणियों में अमरकंटक नामकिस्तान से निकलती है यह 1312 किलोमीटर की यात्रा करते हुए खंबात की खाड़ी में गिरती है इसके उत्तर में बिंध्यांचल और दच्छिन में सत्पोडा प्रवत है इसके बीच में यह वेनस गाटी में बाइती है माही नदी बिंध्याचल परवस्याणियों में गिरती है यह 153 किलोमीटर की यात्रा करते हुए खंबात की खाड़ी में गिरती है सावरत पंती नदी उद्यफोर जिले के दच्छिन भा अवस्ति दे जीलें है अवस्तिति लोनट अरे महाराश्व मैं चिल्कां तुटबी शाल कोलिरू अंदप्वत्यस कोलि पलीकर्ट तमिलाणूस तो एक ल्गस्ट आपीज़क में साट्षोर वड़ी पारवर्स कातना कर खुगली में मिलती है यह नदी पीदूसर्ण की कारण जैविक मरुस्थल होती जा रही है अंगला हमार आठाइट निमलेकर में से कौन सी दच्छन भारत की सबसे उची चोटी है तो यह आप्शन है अनाई मुड़ी याद रखिए दच्छन भारत की चोटी है अनाई कि पहाडी फरिष्ट यहां से तीन भारी से वर तेन साäंव में कि भारत की था 7 italy और कॉंन खरीप फसल नहीं है, तो इसमें डी ओंठे सर्सु रभी की फसल करें तो ये अक्टूबर और नममबर में बूई जाती है और मार्च अपरेल में काट ले जाती है इने में प्रमौ की फसलों की बात गेम जो चना मटर सरसवारू और राइए खरीब की फसल करें कि जून जूलाई में बुळी जाती हो नवोंबर दिσιम्बर में काट ली जाती हिनकी फिरुनोग फसलों की वात करें तो धान गंणा तिलहन जुत-बाजरा मक्का जायत फसल है मई जून में वो ही जाती है और जुलाई गर्स्त में काट ली जाती है जैसे राई मक्का जुआर जून मड़ूगा तीस्वा कुशन है मारा भारत के निम्न राज़ों में किसमें तमाकू की किर्शी के इंतर्गत बेहच छेत है तो सी ऑप्सन सही है आंदर फिर फिर अपना गुजरात रेक करनाट है ठीक है आंदर फिर गुजरात करनाट है 31 भाय भारत के निम्न लेकित बंदरगाहों में कौन एक खुलावा सागरी बंदरगाह है तो यह चैन नहीं है सी ऑप्सन सही है खुला बंदगाह उसे कहते हैं जहां पोद तट से दूर खुले सागर में लंगर डालते हैं देशमेश्च में इस पकर का बंदरगा चैने रिफ दर गासे का सबसीब गहरा बंदरगाह जहां लोग एस के निर्याद के लिए वाहरी भें दर गाए बनायी एक बहुए यह बहूद देशक बंदर गाह इसके सेलासरों में डॉल्फिन नौच नामक पहाड़ी बाग निकल जाने से है पतन मांसुनी पवन के जहकोर से सुरक्षित रहता है अब है हमारा 32 वन्य मलेकित में से कौन सही सुमलित नहीं है तो चलिए इसकी बैक क्या हम लोग देखते हैं भाकरणा नागल परियोजना है सतलंज नदीप इससे लावनवित होने वाले राज्चें पंजा भर्याना हिमाचल पिदेश राजिस्तान हीरा कुंड बांध है महा नदीप उडिशा राज होता है इससे लावनवित नांगा रुजुन शागल परियोजना है किष्टन इसमें मद्द्पिदेश महराथ राजिस्तान इससे लावनवित होते हैं 33 वा कुर्चन है भारत के निम्न राज्यों में किसमें सागवान का पन पाया जाता है तो याद रखिए यह उप्सन से मद्द्पिदेश भारत में उस्ट कटी बन दिए पत्छण वाले बन यह या मानसुनी बन भी कहते हैं यह व्यक्ष अधिक लंबे और सगन नहीं होते हैं इन बनों में साल सागवन सी सम चंदन आम साखु हरड बहेड़ा पाये जाते हैं इस पिकार के बनों का विस्ता है हमाचल के हिमालाय के ग्रीफद मद्द्पिदेश 36 रादी राज्यों में सं पून सागवन की छित्क पचासब पितिसर्द हिस्सा मंद्दिर दिश्मिंे फाय जाता है जुआरियो उर्जा का उत्पादन का फिर मुक्यन्द है तो इसी उपसन है खंबात की खाड़ी जुआर समुद्री जल तता लहरे महासागरी उर्जा के पिरमोख स्रोत है जुआर के उठने या गरने से संचाले जैंतरों से विद्धुत उर्जा उत्पन की जाती है भारत में खंबात की खाड़ी कच्च की खाड़ी तता उगली की एस्ट्यूरी जुआरियों वजा के लिए उपयोगत इस तल है जिसका वेवो एक हजार मेगावाट है अब है हमारा 36 वा कुश्चन सूची एक को सूची दो से समलित करना है खनन च्छेत है और हमारा ये खने च्छेत है तो इसमें ए ओप्सन से है ठीक है इसकी ब्याक्या देख लिए है गुरू मही सानी ये लुए ऐसक है तल्चर कोईला के लिए जादू गोड़ा यूरेनिय और सीसा जावर सीसा के लिए है तो जाद रखिए गुरू मही सानी रुएसक तल्चर कोईला जादू गोड़ा यूरेनियम जावर सीमा सीसा सैंतीस वा कुश्चन है निमलिकत में से कौन सा राज भारत में मैगनीच का सरवादी को उतफादिन करता है मत्धिदेश बरत्मा नारे है तो यह उपसें सरी स्मलिका तर्थार जायक।स्ता पैजळास के स्बै ख़ सब्स्ग लाएं करना इसिया के लिए कंटधिन का स्बै किस्दीर पर जार से दे के स्बारत देखे तो द्यवार्त तो पर राज रथा में मत्यार्त में थादिता है समुद्र इसमान खारेपन बाली इस्थानों मेल लवर्ड रहा कहते हैं इस डिग्री तरीव जान सबसे लवरता पाई जाती है से अधर कोश्च वा कूश्चम मारा अंधर है ससी मा मिं हुए निमने में से कौन सी तोष्ट घास का मैदान नहीं है तो डी उप्सन है सवाना कौन सा नहीं सवाना अफीका के उष्ट घास के मैदान सवाना और सी तोष्ट घास के मैदान वेल्ल कहलाते हैं दच्छनी अमेरिका के आजेंटीना में विस्तत घास के मैदान को पंपास कहते है सब्सक्राइब कारण होता है जिसमें सहजीवी सेवाल का मोचन प्रवालों की वित्थी उदोने गटित होती है अब बात करते हैं 43 वा कुश्ण निमने लिखे तो मैंसे कौन साथ इस हीरा का सबसे बड़ा उत्फादक है तो सी ऑप्सन है रोस हीरे के यह तीन प्रकार के भोगलिक इस्तितियों में पाये जाते हैं यह केमबर लाइट पाइप कांगलू मेरिट बिर्स एलू विरूल गेव सबसे बड़ा त्रमाड़े तेल बंढ़ना रिष्टे थे यह बैनी जोईला में पेटोलियम टर्सरी योग की जलज और साधी सेलों का चट्टानी तेल है जो हाइड्रो कारवन योग कमिस्रन है इससे पेटोल लीजल एथर गेसूलीन मिटी का तेल चिकनाई तेल एवं मॉ जारक राज्ये पित्वम बेनोजिवला दुटिये पर साउधी अरब तितिये पर एराक चत्थर्थ पर कुवे तथा विस्क चार्शीर्स प्रेटोलियम उत्पाद राष्ट पित्थम साउधी अरब दूतिये रूस तितिये अमेरिका चत्थर्थ एरान इसमें आयू ने इस पिसनर के उत्तर में बी ओफ्षन साउधी यह रह्माना था ठीक है ज्याद रही है चबाली पैतालीस कुश्चन मुमपली निमलेकित में से कहां की प्रमुक फसल है तो एक गंबिया की मुमपली का उत्पत्ती इस्तार दच्छन अमेरिका है दच्छन क्या अन्य फसलों का भी उत्पत्ती स्तले निम निपकार है आलू सकरकन तमाकु को की अन्नास रवार शेंकोना इत्यादी पिसनर सर्मुपली गांबिया की प्रमुक फसले इसके सकल गहरे लुग उत्पाद में इसका हिस्ता छे दसमलों नौ पितिती सथ है चलिए अब हम च्छालिस वाव कि यह मारा इन तालीज हो गए है चुल दिम निवने में देश का सही आरोही क्राम कौन है स्य ओप्सन अर्जेंटीना भारत ऑस्टेलिया तो इसमें जी अप्सन प्रमूक देशों का छेत पले हैँ मैं अर्जेंटीना फ्रेज आुस्टेलिया फिर आपना श्याइस के बास से 47 सब्सक्राइब नहीं है तो बी ओप्सन सही है बंतु सहारा नहीं है बागी सब ठीक है कोटा जालों सावान चित गेनी देश में विस्तित है यह चित फुलानी लोगों द्वारा आवासित है फुलानी लोगों का मुख व्योसाय पसुपालन है बंटू निगेटो जंजातियों के प्रिवाल सादेश से जो अफीका के भूमद्रे किये भागों में रहते हैं मसाई टागा निकाह केन्या कर पूर्वी यूगांडा के पठारी चित में को मकड़ पशुचारक के रूम में जीवन निर्वार कहते हैं अड़तारीस वा कुश्चन संसार का सरवाधिक जन संख्या वाला मरूस्तल थार यहां कर जन संख्या गहनत तेरासी है पितिव्यक्ति है अब हम रहा उनंचास कुश्चन निम्लेकित मैं से किस्ते केंद सासित पिदेश में आबादी कहनत सबसे कम है तो सी ऑप्सन अंडवान रहीं जनगनदकित से का को छाउब का जन गनदुएं गेंदा सीट पिदेशों का जन गनदफ इसीट पिदिलिका 11,320 चन्डी गढ़गा 9208 अंड़ीचरी यह 2547 जवंदीब कह है नदवनध ही 210 1191 लकषि इपका drillien एक सो कि दो हजार एक सो नंचास अंगलाइम और पाचास भारत की जनगर्ण नहीं तेम आंकड़ों के अनुसार निम्लेकित में से किसराज में लेख सू लेंगन पासर वादे के तो यह अप्शन याद रोखे चाटिस गड़ का लेंगन पाथ है जीरो से च्छे आई वह की ज इंक्यां कुश्चन है भारत की जनगर्णा नहीं दो जार ग्यार एक अंत्रिम आकड़ों के नुसार निम्लेकित में से कौन साराज सरवादिक जन संक्या वाला राज यह इस में उत्तर प्तिस जन्गर्णा नहीं जन संक्या उन्नीस करोड़ पंचानवे लाग एक्क्यासी जहीं जन्गर्णा तरह सब्सारिटक ह्एकडक से करोड़ दो एक्की जनगर्णा नुस की चारताई एकी सब्साइबां कि था करोड़िट चारताईब्यगन यह उन्हीं द्धार्त ऊंक्या बाउन बाव कुष्ट्यन है बाउन फिप्टीडू वर्स 2011 के अनुसर विस्ट की जन संख्या कर कितना पिती सत भारत में रहता है तो यह 17.5 जनकरना बाउन पितना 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 अधिकारी रूप से तरम किया पितना में रिदें त्याग दूसरी योजना में किलीनिक पित्यागम और तीसरी योजना में मेकेनिकल पित्यागम तीसरी योजना में ही को अंतर गर्वास है उपकरन को पहली बार अपनाए गया यह सरमुदाइक विकास का इक्रम पारम किया गया चोथी योजना में कैटरिया पित्यागम इस योजना मे में पहली बार श्रमयवत्ते लक्ष उन्हों कायकरम उतनाएगा अब है हमारा चंग्मन बात चंग्मन कोश्चन है दोस्तों हम आपको बता दें लाश्क में हम लोग इनका सभी कुश्चन हो का एलन्ड पहना लाइसिस कर लेंगे हर सब्जेक्ट वाई कि कौन सब्जेक्ट से कितने कुश्चन लगवाग लगवाग आते हैं ठीक है पेपर के एंड में कर लेंगे सभी सब्जेक्ट होगा चंगरवा कुश्चन है संसद राज सूची विसाइए कि संबंद में कानूर मना सकती है तो याद रखिए भी ऑप्सन से यह कि यदि राज सवा ऐसा संकल भारि सथी बरत्मान सब्य में इसमें 61 विसा है पच्पनवा कुश्चन है निम्लेकित में से किस बाद में उच्टम नियालय ने धारना प्रिस्तुत की कि उद्देशी का संब्धान का भाग नहीं भाग है तो सी ऑप्सनेश में बंबभी बनाम यूनियन उप इंडिया उच्टम नियालय नियर्दारित कि उद्देशी का संब्धान का एक भाग है कि एस्वान भारति बनाम किरन राज के महमले में भी उद्देशी का संब्धान का भाग का माना गया कि चुरक्षन इनम्लेकित मैसे किसी सन्सती पर भारतिय समिंहान में मूल करत अंद की शामिल कि तटी चार के पश्चात एक नया भाग भाग हर भारत की प्रिभुता एक्ता और की रक्षा करेंगूसे अच्छुन रखें तरहे भारत के सभी लोगों में समरस्ता और समान भात्त की भावना का निर्मार करें जो धर्म भासा और फिर्देश का या बर्ग में आधारित सभी बेदभाव से परे हो किसी एसी पिथाओं का त्याग करें जो इस त्रीयों के सम्भान के विरूद दो अंगला हमारा हमारी सामाजिष्ट संस्क्ति गोरब साली परंपरा का महत्त सम्झें और उसका प्रिक रक्षन करें अंगला हमारा प्राक्तिक फर्यावण की जिसके इंतर गद्वन जेहिल नदी और वन जीप भी हैं रख्षा करें उनका संवर्धन करें और प्राणी मात के तुती दया भाहो रखें अंगला है बिग्यानिक दिख्ष्टिकॉन वानवबाद और ज्यारनजन तथा सुधार की भाहोना का विकास करें सार्वजनिक संपत्ति को रख्षत रख्षत रख्यां वह इंसा से दूर रहें ब्यक्तिका तो सामुई गतिविदियों के सभी चेत्रों में उत्क्राइस की और बढ़ने का सतत प्यास करें जिससे राष्ट नेंतर वढ़ते हुए फ्यरतन और उपल लिए एक संसत होगी जिसमें राज्रेसजवा और लोकसवा होंगे इन दोनों सदरों में अंग्रेजी नाम के स्थान पर हिंदी के नाम ही अपना ली है राष्ट्पती संसद का भाग है जैसे इंगलेंड का समराट राष्ट्पती संसद के किसी सदन का सदस्द नहीं होता है वह आरम्विक अभीभासण दने के फेयोजन के लिए भी बैठता है अन्यता नहीं है संसति के सत्वाउत करता है, सत्थाषिamba करता और रोग्समा करता है वो स्पड़ा का विक्ट्न कर सकता है वह संसति की दोनों सद्दों द्वारा पारिष सभी विदे焼क पर अनुमती देता है अंठाउन कुष्चन राज विद्धन सभा में कोई भी धन विद्यक पुर्णा इस्ताफित नहीं किया जा सकता है यह उप्षन है राज जी के राजपाल की संतिती है अनुच्छेद 1901 के अनुषार इससद्यार के फेयोजनों के लिए कोई विद्यक धन विद्यक समझा खाय राज जो द्वारा द्धन उधाल लेने का या कोई त्या भूंती देने का बिनियों पाराज्यों द्वारा अपने उपर ली गई या ली जाने वाली किनी वितृ भात बैताओं से संबंदिद विधी का संसोधन गायराजी की संचित निदी या आकसमिक्ता को पढ़ाना चाहे राजी की संचित्मिदी या राजी की लोग लेखा मद्दे धन पराप्त करना था है ऐसे धन की अभी रख्षा है या उसका गमन करना खंडक तीन के अनुस्वार यदि यह पिसन उठता है कि विधान परिशत वाले किसी राजी की विधान मंदल में पुना पाहन करता है तो सीफ Scr the rocky options LE격्श लोकसवा के अध्य सदस्वार राजसवाकी निरवाचन करता है मतलब चुनाता है लोगसवाकी सदस्वार राजसवाकी सदस्वार के सभी थन्यु की अनुस और रश्ठों सबने वाले निरवाजचकग्र के सदस्वों से होता है समिधान के ग्यारवे समिधान संसोधन अधिनियम सब्सक्राइब कर दिया जाता है तो उसके द्वारा यह था इस तरी उपराश्टपती के पत्की सक्तियों के प्योग और कतब्वों के पालन में उच्थम् नेलाई के निश्चय की तारिक को या उफ से पहले कि एक कार अधिमान नहीं होंगे कब चलिए हमारा अंगला कुश्चन सब्सक्राइब के अंदर उच्थम्दान के अंदर श। ने आलाई उच्थम्न्यालाै से विधी के पिसन पर राय लेने का अधिकार किसको है राष्टपती को ए उप्सन सही है समिंदान के अनुचे देख सर्वोच नयालय से विधी के पिसन पर राय लेने का अधिकार राष्टपती को है इसके द्वारा की आउद की जाती है तो ये उप्सन लोगसभा एवन राच्पती की जाती है तो याद रहें ये एक आउद Dok राष्टकती लेकिन अध्यक्षिता करता है इसकी लोगसभाद्यक्ष लोगसभाद्यक्ष का पद बड़े और तरदायत का पद है अध्यक्ष सदन की गर्मा और विशेश सद्रीकारों को कायम रखने के लिए जिम्मेदार होता है एक बाल चुने जाने के बाद यह है वह इवेशनों का सभापतित अध्यक्ष करता हुआ किवल उसी स्तिती में पीठा सिंग नहीं होता है जब उसको अटाने का संकल पिचार धीन हो इंग्लेंड में एक रोडी के अनुसार अध्यक्ष को अपने दलिये पद सित्यक्ष देना होता है भारतिय समीधार में अध्यक् सब्सक्राइब किया जाता है तो याद रखिए यह उप्षान से लोकसभा में सम्मीधान के अनुच्छेद 110 एक के अनुसार इस अध्याय कि प्रियोजनों के लिए कोई विदेएक धन भिदेएक समझा जाएगा यदि उसमें के वल निमलिके सभी या किनी विस्वों से सम् निवय या भारत सरकाद्वान अपने उपर दी जाने वाली किनी वित्तिये वाद्यताओं से संबंदेश बिदी का संसुदन गाय भारत की संचित निदी या आकस्मिस्ता निदी की अभिजक्छा ऐसी किसी निदी में धन जमा करना या उसमें से धन निकालना भारत की संचि या भारत के लोग लेके मद्दे धन प्राप्त करना अत्वा ऐसे धन की अभी रख्चा या उसका नर्वन करना संग्या राज की लेखाओं की संब्चा करना की सजर्वार दिना पड़िए तो यह पुप्सं सबाना कि देखते हैं पुक्त संसद का दूसरे सदन लोग सभा यानि लोग सदन है इसका निर्वाशन जनता प्रते क्यों से करती है लोग सभा की लिए निर्चित अउधि का उपन्द है लोग सबाकी वोडी उसके फिथम बे उसका सुता विक्टन हो जाता है। चुपी मंती परिश्टर लोगसवा के पित्ति सामुविक रूप से उत्तरदाई होती है। अता मंत्रियों का यह संम्मधारिक दायत है कि जैसे यह बेगे विस्वास गवाद देंगे वैसे इसामुविक रूप से स्थीपा दे ले। सब्सक्राइब लेक्त में कौन राजपाल की नियुक्ति करता है तो भारत की राश्टपती डियोप्शन से अनुछे 155 के तहट कि अनुसार राश्ट जेपाल के राश्टपाल को राश्टपती अपने अस्ताक्षरों मुद्धा सहिद अधीपत द्वारा नियुक्त करता है इस पो का राज्पाल निर्वाचत नहीं होता है यह केंद सरकार द्वारा नामांकित की व्यक्ति होता है वास्तो हम राजपाल की नियुक्ति राष्टपति पिरधानमंत्री की सलाएत पर करता है पिछले पित्फा तत्हा सरकारिया ऐयों की सिफारिस के अधार पराजिका राजपाल निक्त करते समय समंदिद राज के मुकमंती से परावास लेल लिया जाता है हर गोबिंद बनाम रगुकुल 1989 के मामले में सर्विछ नेलै नीया अभी निरदायत किया कि राज़पाल का पद केंदिये सरकार के अधिन नियुकत पद नहीं है, और अच्छे 319 का पिति सेद उस सवागु नहीं होता है। उत्तरदाई होती है तो डी अपने लोग सभागे पिती अंचे पचतर तीन में मंत्री फर्षय लोग सभा के पिती सामुविक रूप से उत्तरदाई होती है सामुविक उत्तरदायत काया थे कि मंत्रीगड अपने कार्यों के लिए टीम के रूप में लोग सभा के पिती सामु बेद के उन आ रहा हो कि न्यौ जब एक बार एघर लिया जाता है तब इस सभी मंद्रों देखों को स्विकार करना होगा और विधान मंदल में या उसके बाहर उसका समर्थन करना होगा यदि कोई मंत्री मंदल के न्यरडर से असंतोष्ठों से इस्तीपा दे देना होता है औ भीज़ान मंदल के निर्वाचन सदस का विश्वास खोते ही तुरंथ त्याग पत्त दे देते या सामुए कुट्टरदाइत लोगसभा के पिती चाहे हुए मंत्री राजसभा के हूं यह दि किसी मंत्री विशिष के विरोध भी लोगसभा विश्वास प्रता फारिक कर देत तो भी संपूर्ण मंती परिशाथ को त्याक पत्त देना होता है कि अपना अप श्यासट वार्ने में से किसके द्वारां भारत के नियंतक एवं महालेखा परिक्षक के पद का सेजन किया गया था तो याद रखिए वी उप्सन है समीधान द्वार के समीधान के नुच्छे द जदा सहितः दीपत द्वारां करेगा उसे अपने पद से केवल उसी गिती से और उनी आधारों पर अटाया जाएगा जिस गिती से चिन आधारों पर उचितम ने आल आ है कि ने आदिस को अटाया जाता है इस विकार नेंतक महालेखा की रिच्छ की नियुकति राश्ठकत करेगा उसे पद से संसत के दोना सदनों कि समा विर्दन पर यह अठाया जा सकेगा उसके आधार पर सावित कदाच्यार या आध सर्म्रस्ता हो सकेंगे इस आधारा नियम का बाद है कि संग के सभी सेवक राष्ट्टी के पिसाथ पर यंद्पद धारन करते हैं अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी जिन्दिकी की रोग तुरेखा तियार करने के लिए सक्षम बनाते हैं तो भी उसने गोलक नात बनाम इस्टेट और पंजाब के बाद में सर्वुच नियाला ने निम्न धारना व्यक्त की थी यही समीधान के निरवचन से संबंदेत मामलों को पैस वाच होनी चाहिए अबंनात हुच्छο निरवाचन सर्वच्छ निरवचन डिस्ट के लिए चुना और एक मुखहतार होता है चुनाओ द्वाना न किवल कित्ति नीदी कर निर्धाण होता है अक्तू जंदा 넣고 सरकार में की तो बहारत की समेञा बहारत की ऊक्षश और सबस्तुतर्र होdotा है सबस्कारिक एव सकताई जिदि तो का संचालन ततकालीन सरकार के संपन किया जाता है इसलिए देश में चुनायव को केंद एवं राच सरकार को नियन तक से बाहर रखा जाता है देश में सभी चुनाओ अधीचक निर्देशन एवं देंटन के लिए समीदान के भागपां 15 में अनचे 324 से 329 के इंतर चुनायव की इस्थफणा की गई भागतिय समीदान के यूशे 324 दो में अप्बणित है कि निर्वाचन आयव मुक्र निर्वाचन आयकत और उस्तने अन निर्वाचक आयकत से यदि कोई भी कोई हो जिसने राठ पति समय समय नियत करे मिलकर बनेगा निर्वाचन आयव तो अन निर्वाचित आयोक्यों की नियुक्ति संसर द्वारा नीमित बनाई गई विधी के बंदों के याद हदीन रहते हुए राश्पती द्वारा की जाएगे अंगला है हमारा सत्त्रवा कुष्ट्ट में कौन समीधानिक राधी करण है नीचे कूट मे सही उत्तरचना है तो वी अप्सण है एक दो थी पतलब राज निर्वाचन आयो राज वित्त्याय जिला पंच्याथ तो याद रखी है राज निर्वाचन आयो डिला पंच्याथ सब्सक्राइब सबसे पहले हुआ है तो सी याद रखे राजिस्थान नहरुजी की पहल पर अधिकार अधिकतर राज्यों में बलवंत राय महिता समिती के सुझाओ के पारुक कोई फिर मुक्ता दी गई पंचयातीराज की माध्यम से सत्ता के विकेंद्रीकल कंका कार्ग करूंस में राजिस्थान के नागोर इञाद रखी राजिस्थान के नागोर में प्यारम हुआ लिकिन नेहिद ब bleibt कि कारण विवेन राज्व में 1960 के दिसक के मद्द से इस पेडाली में ग्रावट अपनी आरम कर दी अब बहत्तरवा कुश्चन निम्ले के उत्तर पिदेश में पंच्याती राज संथाओं में महिलाओं के लिए आरक्षे इस्थानों की संख्या कितनी है तो यह उपसंद रख भरे जाने वाले इस्थानों की कुल संख्या से कम से कम एक तहाई इस्थान जिनके तरह अनुसूचित जाती है कि इस्त्रियों के लिए आरक्षित इस्थानों की संख्या में भी है इस्त्रियों के लिए आरक्षित रहेंगे वह यह से इस्थान किसी पंच्यात में बिन्व तो सेजित तो देश में ही हुई किन्तु विदेशों को प्राप्त प्राय या देश को प्राप्त होने वाली किन्तु विदेशों में अर्जित आय जोड़ दी जाती है सकल रख्टी उत्पाद प्राप्त होता है अर्थिक समीक्षा 2011 वारे के अनुसार सेवाच्षे तो दोख्षित क्रिसी चित का हिससा केम साउन सट परसेंट सटाइस परसेंट तेरह समलों नौ पिती सते बरतमान में दो चोटाय पंद्राय की आर्थिक समीक्षा में भी जीडी की प्राक्तिक संसादुनों का उप्योग इस पेकार किया जाए जिससे वह अंगली पीडी के लिए भी सुरक्षित रहें चत्रवा कुश्चन भारत में धाड़िये विकास की द्रिश्टी कौन से बिद्दुत उत्पात का सबसे अच्छा सिरोत कौन है तो जल बिद्दुत भारत में जल बिद्दुत एक नभी करणी है पर्यावणिये मित्री पूर्ण तथा उजा का सस्ता साथने तथा जहां पर जल बिद्दुत का विसाल विर्भाव है जहां पर एक लाग पचास जार मेगाबाट से अधिक की अनुप योजित पावर की संभाव ना है अंगला पी सामाना ता नियुनतम सामाजिक सामाजिक जीवन इस्तर के नीचे की दसाया त्योजना आयोग ने के द्वारां उनी सो से सत्तर में कठे तार फोर्ष ऑन मिनीवम नीड एंड एफेक्टिव कर्ण संपेशन डिमांड रिपोर्ट के अमसार गया मिट चेत में 2400 कैलोरी कै काउपयोग पिति व्यक्ति से कम काउपयोग इस्तर की स्थी गरीवी कही जाती है 2011 यह द्वारां संपूर्ण भारत में 37 स्थम लदोपिति सद जन संख्या की तो गरीवी रेखा से नीचे मानद 77 राष्टिये विकास परिशत द्वारां स्विकित बाहरवी पंच वरसी यह पुजना एतु पिस्तावित परिंकल्पना पत्त में विकास का निर्दिष्ट लक्ष क्या है तो सी ओप्सन नौपिति सद बारवी पंच वर्षी ओजिना 2012 से 17 तक थी दिरिश्टी पत्त में नर्दारित महत्मूर्ण बारसिक लक्ष सकल घहरेलु उत्पाद में बिद्ध सब्सक्राइब करता है तो सी ओप्सन है राष्टी विकास परिश्ट राजियों तथा केंदर के बीच सक्तियों के बभाजन को देखते हुए योजना त्यार करने में राजियों का भाग लेना निवाद था इसलिए नियोगी समिती की संदूतित पर जिसे पित्थम योजना आयो का प्यारूप त कि स्थाना किया राष्टी विकास परिश्टतर समी में तक निकाइँ परिशद के इस्थापना ते लिए राष्ट के सो टेख त। तर्था परिष्टरम को सुद्रेट करना था उनकी गती सील उनको गती सील बनाना सभी मत्मूर्ट शेत्रों में समरूप आर्थेक नीतियों के अंगी करने को सायद करना लाया तीसरा देश के सभी भागों को ती बतर था संतुलेट विकास के लिए फ्रयास करना अब एप न्यासी भारत में सुरूं की गई वआविमान युजना कि से सम्मंद से और सी ओप्सन है ये ये फ्रयामीड बॉनकिंग से सब्सक्राइब परिशत में सप्ताहे ग्रूप स्तरपतो होता है पहला थोक मूल सुचकांग जनवरी दो उननीस सो ब्यालीस से सुरू होने वाले सब्सक्राइब ग्रूप स्तरपतो हो जबकि आधार वर्स उननीस सो उन्तालीस लिया गया है एस आर हासिम की अद्टिक्ष्टा में गट्रिक कारदल जिसकी अपनी रिपोट उननीस सो न्नीस सो निननने अनमे में दी कि संसुती पर थोक मूल सुचकांग के आधार वर्स उननीस सो तेरानवे चोरानवे कर दिया गये 1989 में आधार बर 1882 सुईगर किया गया इस कारेदल कि सुझाओ वर्थोप मूल सुचकांगे में बस्तूंगों की संक्याद 427 से घटागा 435 कर दी गई 81 प्राइब भारत में विदेशी वी निवाय संचय का रख रखाओ किसके द्वारा किया जाता है एक अप्राइल 1935 को रेजब बैंक ऑफ इंडिया की इसका राष्टी एक बात किया गया इसके प्रमप कार की बात करें तो नोटों का नर गमन विदेशी वी निवाय का संचय बैंकों का बैंक सरकार का बैंक उस समय एस निश्चित किया गया कि इसकी अधिक्रित पूंजी पांस करो रोपे होगी सुरू में इसकी लगवाग संपूर्ण पूजी नहीं लोगों के हाथ में थी दो लाग बाइस अजार रुपे के अंस के की अंस ही सरकार के हाथ में थे आई एम एफ में देश के फिति निदित इसके द्वारा किया जाता है तो याद रखिए सी बिजय किलकर भरती समीदान के इंचे 280 के प्रेशिडेंट ऑफ इंडिया ने डॉक्टर विजय किलकर कि अधिक्ष्टा में तीरह नवंबार दोजा साथ को तेरह बिजय का अगठन किया आयों अपनी संसती एक अप्रेल दोजा दस से होने वाली आगामी 5 वर्ष के लिए प्रेश वी देगा जो नेमनामकित मोद्रों से संसामिधान के चहपतर 1 पारट है ग्यारए के अंत्रगत जए सरी बारह के अंत्रगत उन करहों की संभन में संगत नहरां राज्यों की बीजबटवारी के तैद दिये जाने वाले राजस अनुदान को उस्तायद करें राज में बित्तायों की संस्तियां के आधार पर राज्यों के समेकन निधी को बढ़ाने के उपायों के संबंद में सुझाव देना पंचायत अधान नगर पालिकाओं के संसाधनों की कमी को पूरा किया जा सके ब सब्सक्राइब किया गया इस आयोग ने 15 दिसंबर 2014 को अपनी रिपोर्ट सब्सक्राइब को किया गया आई वी आई के पूर्ड बुद्पूर्ड गवर्नर डॉक्टर वाई रेडी को इसका अध्यक्ष निक्त किया गया मैं कि मरीच का कारण है तो डी अपने पिरकास का फून आंत्रिक परावरत है तो इसकी ब्याखिया देखते हैं कभी कभी रेगिस्तान में यात्रियों को दूर से पेड के साथ-साथ उष्का उल्टा पितिवें में भी दिखाई देता है इससे यात्रियों को ऐसा भरम हो जात हास की बायू अधिक गरं हो जाती है जिसे दोरा अंगली परत का आपतनकौंड बरता जाता है तथा किसी भी से इस परत पर क्रांतिक कोंट से बढ़ा हो जाता है इस परत पर करण सूर पूर्ण स्परावर्तन होकर उपर की ओर उठने लगती है 84 वा कुश्चन फिकास का रंग निर्धारित होता है तो भी याद रखें तरंग देर्द से लौड रेले के अनुसार किसी रंग का फिकीडन उसकी तरंग देर्ध पर निर्भय कता था तहां जिस रंग के फिकास की तरंग देर्ध सबसे कम होती है उस रंग का फिकीडन सबसे कम होता है यही कारण सूर के फिकास में प्यगनी रंग जिसकी तरंग देर्ध सबसे कम होती बत्ताव पच्छासी पाइब बिध्वनिया जिनकी आत्री होती है तो 20,000 हर्ट से अधिक 20,000 हर्स से अधेक उपर की तरंगों को फरासर्व तरंगे कहा जाता है मन उस्ते के कान इसे नहीं सुन सकते हैं परन्तु कुछ जानबर जैसे कुट्टा बिल्ली चमगाधर आदी से सुन सकते हैं इन तरंगों को गाल्टन की से शीटी के द्वारा तब बिद्धुत पेभाह की फिधिधी द्वारा कुआट क्रिस्टल के कमपन्णों से उत्पन्ध करते हैं इन तरंगों की आवर्थी बहुत उंची होती है होने के कारण इसमें बहुत अधेक उर्जा होती है साथ ही इनकी तरंगे धैद छोटी होने के कारण है एक पतले पुंजे के रूम में दूर तक भेजा जा सकता है 86 है हमारा मिटी के घड़े में निमने में से किस्की किया के कारण जल ठंडा होता है तो याद रखिए B option है बासफी करण के कारण कि थ्रिप की खुली सटा एक से पितेव् grew का बासर में बदलना बासफी करें कि के लिए diagnost को कि ऐस्मा कि याव्ए सगता हो ठीज शमा दिए अपने अंदर से फ्राप्त करता है गल का दिर्प थंडा हो जाता है और आम इसके कई उधारन देखने को मिलते हैं जैसे हमारे सेरी में पसीना जब सूपता है तो हमें ठंड़क महसूस होती है क्या Hm पसीना सूपने पर बना बास्धफिकन के लिए उसमा शरीर से गैब कुनता है जाता है इता है जिसके दुबारा उत्फण किया जाता है तो D अप्शन है दीपित विक्रण लाइट एम प्लीकेशन बाई इस्टी मूलेटेड एमिशन ओप रेडीशन का संच्छत रूप ही लेजर कहलाता है जिसका रहत है विक्रण के फेरित उत्सहाजन में पेकास परीवर्दन अर्थात विकास तरंग पराधारित लेजर एक एसीप् में विक्रण के फेरित उत्सहाजन द्वारा एक वर्डीवर्दन पर कास पराफ्थ किया जाता है लेजर तरंगों की आवित्री समान होती है इसके विविन तरंगों की कला भी स्थिर होती है इसके मूलबुत सिद्धान्त की चर्जा सरप्तम 1917 इसीवी में हाइश्टीन द् 2070 में अमेरिका के हेजिज अनुसंदान प्यूप साला में थेओडोर एच मेमिन द्वारा की गई मूल लूप से लेजर में मडिक किस्टल का उपयोग होता है लेकिन बर्तमा समय में विविन पिकार के लेजर विविन आकार के धात्विक पदादतों से निर्मित होने लगे 88 है लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती है क्योंकि लोलक की लंबाई भी बढ़ जाती है गर्मियों में लोलक की लंबाई भी बढ़ जाएगी जो तो उसका आवर्तकाल भी बढ़ जाएगा अताहा घड़ी सुस्त हो जाएगी सदियों में लंबाई कम हो जाने पर आवर्तकाल भी कम हो जाता है लोग लग बड़ी तेजी चलने लगती है नवासी है हमारा कुष्चन नेमलेकत में से कौन सी हरित गेस गिरह गेस नहीं है तो याद रखिए नाइट्रोजन नहीं है वायू मंडल में बढ़ती हुए यानिकारक गेस जैसे कारवन कारवन डा अफट आई उकसाइट आदी वाय मंडल की उपरी सतर्वा जम कर पितवी के तामन में विद्धी का दीती इसे गीरीन हाउस प्रभाव कहते हैं यह जैसे पितवी में आपस में आपस में लोटने वाली औरत करबाता बरन को गर्म करती है और बैस्विक तामन में विद्धी इस तरह से होती है रहेगी तो ध्रुबों पर द्रुबों पर इस्तित बड़ प्रिघलने लगेगी इसका सीधा प्रिपास मुद्री तरवर्टी शहरों पर पढ़ेगा जो जलम ही इसके कईप समुद्र ही समय रुप हो जाएगा तक गेंद अबेधा कुष्य निमनिकत में पदार थो मैं कौन से ओजोन रिक्ति का रंखेंग कूर से सही उत्तर चुनना है तो डियोपने किलोडो फिलोड़ो-कारवन-हेल नहीं कार वंट्रक खोटलोडीकॉल की अनुसार इंगेसों की उत्परवन पर रोक लगा दी गई हुँ एक उनुमेवा कुष्यन है हमारे जल जब बड़ग पीगलती है तब भी आयतन घटता है याद रखे जब बड़ग पीगलती है तो भी आयतन घटता है Bback 92 कुष्चिन है दूद का धवल रंगने मलकित में से किसी उपस्तिती के कारण होता है कैसीन वेक्टिरियम लेक्टी साइन आई और बेक्टिरियम एसी डाई लेक्टिसाई नामक जीमाड़ी जो दूद में पाए जाते हैं वो दूद में पाई जाने वाली लेक्टोस सरक्रा का किड़वन कर लेक्टिक हमले का निर्वान करते हैं दूद में धावल रंग कैसी नामक रोटीन की उपस्दिती के कारण होता है लाइकें सबसे अच्छे सूचक होते हैं तो याद रखिए वाई की दूसर्ण के लाइकें थेलोफ हाइटा प्रकार की बनस्कति है जो कवक तता सेवाल दोनों से मिलकर बनती है इसमें कवक शाथा सेवालों का संबंद फर सहजीवी जैसा होता है कवक मंदल्स खनेजलवड़ बिटामिंस आदिन सेवालों को देता है और सेवाल पिकास संस्क्राइशन की किविए धारा कार्वोहईडेट्र का निरुमार्ट कर कवक को देता है कवक सेवाल के वीच इस संकेट टक होते हैं हुआं के चालों पर उने वाले लाइकन को क्रेटि एक्स काल्स कहते हैं चौरानवे कुष्चने माद परण हरित किलोरो फिलोरो मैंने मलेकित में कौन सा तपाया जाता है तो सी ऑप्सन मैकनिसियम परण हरित बड़क मुकता हरित लवड नवक पादक कोश्कांग में पाया जाता है प्रकास संस्लेशन की किया के लिए परण हरित बहुत ही आवस्थ दूसरे है प्रकास संस्लेशन की याद का केंद होता है फोदों की जिन कोश्कांग में परण हरित वस्तित होता है किवल बे ऐटा हूरे पारद हरे का संशले का बना चप्टा पॉर हारि जिसके केंदर मेगनेशियम का एक परमानु तथा एक रिंग पर हाई टूजा चेंड होती है तो आपको बता देने इसकी ब्याक्या को लेते हैं डूल फ्यांपड़ा ब्रेभाद दंगए सीछा मस्तिष्क पारा हुदर कार्बोन मॉनोड और तो य्जाद रखिए गीज़ फ्लीट ओक्रम धिए रोग पेक्टस और क्यू लेक्स पटी फटीग नंसस नामक मच्छर संचारित करते हैं इस रोग में अचानक तेज ज्वार आ जाता है चेहरे पर पितियां निकल जाती है तथा सिर्ख आंकें पेसियां और योड़ों में बहुत जोड़ों का धर्ग हुता है यह हमारी के रूम में अचानक फ्यलता है इस रोग को हड़ी तोड़ भुखार भी कहते हैं संताव में वह कुछ चैने के दूई है लिकस पर आपको पहली बार किसने पिस्तावित किया तो याद रखिए वाट्सन एंड किकने कि सन 1903 में जे जे वाट्सन किकने डेने की दूई कुणडले सरचना पर मोडल वितिपाद किया इस काम के लिए उन्हें सन 1902 में नोबल पुरस्कार मिला डीने की अधिकांस डीने की अधिकांस मात्रा के अंदर कि मोती यह पीस कि मात्रा माइटो कांडिया था और लवक में मिलती है डीने पॉलीनुक्लियो उठाई होते है डीने में उपस्ट से चार होते हैं एडिनीन में ड्म एड़िन सदे थाइमीन से और साइटोसीन सदे गोानीन से जड़ता है एडिनीन थाइमीन की w2hydrogen आवंद बनते हैं मानो शरीर में इन कारवन पदार्तों की अवस्क तक कम मात्रा में होती है विटामिन खाद पदार्तों से पराप्त हो दिनता है इनकी कमी से कुछ रोग हो जाते हैं विटामिन उपाफ चाही किरिया उपनेंटन करते हैं कर दिलेल कि अधार विटामिन दोपेकार के दोब अधित किया जाते हैं जल में घुलंशील विटामिन है ने टाधन शील विटामिन है एडी के अंगला यह निया वा गुश्चिन सुचि सूचि को दो सुम लिस्ट करना है तो एड्न है कबक मतलब जीवाणू से पहलता है तो याद रगी है जो पिलेग रोग है यह जीवाडू से फेलता है एडस है जो जीशाडू से गंजा बन है कवक्सिं सौबा कुश्चन है MRI निमनेंव से क्या है तो सी उप्सन मैगनेटिक रिजो रेजोनेंस इमेजिंग मैगनेटिक रिजोनेंस इमेजिंग है यह कारगी तक्निक है जिससे रोगों के कारण की सूष्च जाज की जाती है इस युश्च नामक बीमारी के लिए चन्नित किया गया था तो भी यह उप्सन याद रखिये रेंडर पेश्ट के लिए 2011 में पस्वों में होने वाली रेंडर फेश्ट नामक बीमारी के लिए चिन्नित किया गया था 102 कुश्चिन कंपूट है कि सबसे महत्पूर भाग है यह उप्सन CPU इसे विस्तत रूप से प्रोसेसिंग यूनिट का आजाता है यह कंपूटर का दिलोर दिमाग कहलाता है समस्त मुख प्रोसेसिंग यहीं पर होती है पी थैड पीफोर एमड एथलोन आदी सीपीए के कुछ है उधारण पेंटर यह कैसा साधन है जो किसी भी डॉकूमेंट को अपने कंपूटर पेंट करता है डिस्क सूचना स्टोर करने के लिए कंपूटर में इस्तिमाल होती है डिस्क के दो पकार की होती है हाइड हाड ड अंगला हमारा एक सो तीन वह भारत के निम्लेकित छित्रों में कौन से जैब विवित्ता की दिरिष्टी से उत्तेजन सील इस्तहल माने जाते हैं तो याद रखिए भी ऑप्शन से एस में एक और तीन मतलब पूर्वी हमाला और पश्च्वी हमाला को पूर्वी हमाला एव उन भारती उत्तपादों पर लगाया जाता है जिनका पित्तपाद परियावण को छतिना हुए हूँ अथा दिया है परियावण के पिति में पूर्व यह प्रिवार्व पत्राष्ट का मौसम परिवातन समझाता कब प्रभावी हुगा तो याद रखिए यह ऑप्शन है 21 म मार्च 1994 में सेव्ट राष्ट शंग का मौसम परिवातन समझाता 21 मार्च 1994 को फ्रभावी हुआ इस समझाते में पिस पचाह देशों से अधिक देशों का समर्थन परापते एक सो चटवा कुश्चन है फारिस्तिति की निकाय के रोम में आड़ भूमी नेमलेकित में से किस दो पह दो पर उपए हुए तो डी ऑप्सन है उप्शन है उप्प सरी मतलब पोसक पुर्ण अप्राप्ति चक्र ने तू बी ऑप्सन ए उप्सन भी पर सही है पौदों द्वारा और सोचन के मात्यम से भारी धात्रों को अमुप्त करने तू ये भी सही है तल छट रोक कर धेते हैं एक सो साथवा कुश्चन ने म्लेकत में से किस देश में विस्ट के ताब मानों पर आंकड़े एक खटा करने के लिए व्यसिविक बाई मंडल चॉकसी श्टेशन इस्थापित नहीं किया गया तो याद रखी भारत में विस्ट के ताब मानों पर आंकड़े जटा तरह याद रखिए पांध जून को एंड दिसमềर को इसके बसमना जाते हैं पांध जून को ब्स परयावारिह दिशका तो बस मतना जाता है यौन Harm demand कोई और मधु में दिशन मना जाते हैं 109 क्हलंद में कौन सब्सम्ट नहीं है तो याद रखिए टेस सीकूरीस में भायवन भारती ये बन ini सत्तान औरी रहा भारती फिरवन इंचान खेसा होने अल्मूरा में 110 दो भिन समुधाओं के बीच संक्रांती छित कहलाता है तो इकोटॉन दो भिन समुधाओं के बीच का संक्रांती छित एकोटॉन कहलाता है यादर कि एक 111 कुश्चन बहुमी गजल को दूसित करने अजेविक की दू सकते हैं तो सी ऑप्सन आर्सेनिक गुम्मी के जल को दूसित करने वाला अजेविक पदार आर्सेनिक है यह ज्वाला मिखी के बास्त्रों में समुद्र तथा अनिक खंड़ने जीए जलों में मिस्सित रहता है एक सो बारावा कुष्टिगी तंत में तत्यों के चक्रन को क्या कहते हैं तो भी अप्सन से यह जैप भूरासायनिक चक्रन किसी स्थान पर पाये जाने वाले किसी जीव समुदाय का वास्तवन से तथा अन अजेविक समुदाय से फरसपर संबंद होता है इसी पारम पर एक सं सभलत की आशियरे तो युष्ट कटींदीए वर्षा बनों में तैक्षांसों के मद्ध पाये जाता है उस्ता कटींदिए वरसा कीकसे बर्षा बंद्र का जाता है क्यूंकि इस में इस्थली है सब्से giomena सब्दर्स जीवित एवं प्राचीन समुदाय स्नित–जीवा पर इवं रारियों केar इत्यादि लिए जंतुं एवं बनश्र्पतियों का इतना अधिक विकास हुआ है कि उच्वर्णों को जय पेवित्ता का बंडार कहा shapes 114 वा कुष्चन एक मन उसके जीवन को पूर्ण रूप सिधार नहीं है करने के लिए आवसे की उन्तब भूमी को क्या कहते हैं तो फारिष्टितिकी ये पक्षिद पद्ध छाप कि थेपक पालिक ऑप्द इस में आउले करने वाला जलाए तो किताफ पिताफ गढ़िए एक सो सोला है दोजार ग्यारा में लोकायक्त विध्यक पारित करने वाले पिथम भारत भारत ने सभी अभी हाल में साथ देशों में इसके साथ महत्पूर सीमा समझोता किया तो याद रखी बंगलादेश से भारती पिदानमन्ती डॉक्टर मोहन सिंग ने 2011 में बंगलादेश यात्रा के द्वारा 1974 के भू सीमा समझोते प्रोटोपोल पास्ताक्चर किये अंगला एक सो टारवा नेमलिखित विदेशी फितिष्टित व्यक्तियों में से कौन भरवरी मार्च 2012 में दिल्ली में थे नीचे दिएक कूर में सही उत्तर चुनना है तो भी प्रवासी भारती दिवस बेला सवागार रजयपुर में आए जित किया गया कि दान मति डॉक्तर मर्महन सिंह आस्चा उद्धतकि भारत की राष्ट पती स्रीमूंती ब्दव्यवा देवी पार्टल ने समापन का भासर्णद धिया पुर Almost पंदरवा पिंद्ज दिष्ट्र पितिनी दियों ने भाग लिया इस आयरजन का विसाय था सार भॉम भारतिये समग विकास अनिवासी भारतियों मामलों के मंतिरिया रिया खुष्णा किया कि घाड़ी छेत के लिए अंगलाद छेतिये फिर वासी भारतिये देवस दो हजाग बारे में दुबई में एजित किया जाएगा अंगलाए 120 वा कुष्ण तेरह जनवडी 2012 को इटली के पर्चमी तटकी निकट दो नगार नगया अस्त वेवासाली पर्याटन पोत का नाम था तो कोष्टा कॉन कोडिया तेरह जनवडी 2012 को इटली के का लगजरी क्रूज से कोष काने दूइप की निकट भूंगो की चक्तानों से टक्रा कर डूब गया 121 वा कुष्चन है इफसा भारत विराजील दच्छन अफिका के संगठन पंचम सिकर सम्मीलन दोज़ा बर्स 2011 में संपन हुआ था तो भी ऐसरा प्रिट्टोरिया भारत विराजिल भारत विराजिल जेकब जेकब जुमा की मेजवानी में संपन हुआ है इस सम्मीलन में ब्राजील के राश्टपती डेलमा रोख से भारतिय प्रदानमेंटी डॉक्टर मर्मोहन सिंग उबस्ते तरहे विदेश मंत्री एम एस एम किष्णा बड़ज मंती आनंद सर्मा वा नयर्योक्त पिदा सम्मीलन में भारतिय प्रदानमती मनमोहन की के साथ सिष्क मंदर में भाग में सामिल उठे एपसा कि यह तीनों ही देश बर्दमान सुरक्षा परिश्यत का इस्थाई सदसने तता इस्थाई सदस्ता के दाविदाल है अब हम बात करते हैं 112 बाद 20 दिसम्ब 2011 मारियानो सब्सक्राइब किया है 133 किस देश ने दिसम्माद 2011 में गोसित किया गया यह अपना प्रिथम विदेशी से नडड़ा हिंद मास अगर की दूइब से सल्फ में स्ताक्त किया तो याद रखिए चीन ने यह उप्शन से यह सत्रवा दक्षे सम्मेलन 2011 कहां संपन हुगा तो य याट सरस देशों के राश्टर द्यक्षों के अस्टेलिया के चीन इरान दच्चन कोरिया मोरिशस जापान में आनुमार अमेरिका यूरोपीय संग के पिती निदी इस सम्मेलन में परवेक्षक के तौर पर सामिल हुए सम्मेलन में भारत का नेतित पिदानमंती डॉक्टर तिबबत के धहमगूरु दलाई लामा को सम्मानित किया गया है बोद गया है मैं चार जनमरी 2012 को दलाई लामा कुमत्मा गांधी की पुत्री इला गांधी ने यह सम्मान पिदान किया है 126 बा कुश्चन है 2014 को फीबा विसकप किस देश में होगा तो यह ब्राजील में वर्ष 24 के 20वा फीबा विसकप का योजन ब्राजील में होगा और 21बा विसकप 2018 है रूस में तत्ना 22वा फीबा विसकप 2022 कोphonen कंतर में रोसन करने वाले खिलाडियों वा पिसीक्षकों को बर्स 2011 के राष्टिया खेल पुरुषकाओं से सम्मानित किया है दिल्ली राष्टमंडल खेलों में आध्यक्षकों को अध्यक्षकों कि वड़न परी पीडी उसा कि जबकि दोड़ाचाप पुरुषकाओं के चैन समिती चैन कुष्टी के महान महावली सब सथपाल थे एक 128 वा कुष्चन है में कौन भारत के 63 वे गरतन दिवस समारों में विशिष्ट अती थी हैं तो याद रखिए यह हैं यह उप्शन सही है इसकी व्याख्या देख लेते हैं थाइलेंड की पिथम मैला पिधान मंत्री बनने वाली इंग लख सीना वात्रा भारत के 63 वे गरतन दिवस कुमुख अतीती थी 139 वा जनवरी दोजावारे में दच्छन एसिया साहत का दूसरा डी एससी पर उसका अप्दान किया गया तो डी ऑप्शन सेहन करोडा तिलक को स्री लंकाई लेखा सेहन करोडा तिलक को उनके अन्यास चिनामन के लिए बरस 2012 के साउथ एसियान लिटरेचर के डी एससी प्र है तो है सेविष्टियन विट्टल 30 अप्टूबा 2011 को गेटन वड़ा इस्तित बुद्ध इंटरनेशनल सरकिट में संपन पहली एर टेल इंडियन गरांफी का किताब एप वन सरकिट के सब सी यंग ड्राइबर रेल रेड बूल टीम के सेविष्टियन विट्टल ने जीत लिए है बर्स 2010 के वर्ल्ड चेंपियन तथा इस साल के दो ग्यारे के वर्ल्ड चेंपियन का किताब पहले ही जिच चुके हैं जर्मन के विट्टल ने साठ लेप एक गंटा 30 मिनिट 35.002 से किंड का समय निकाल का इंडियन गरांफी के किताब पर कब्जा किया है मैक रेन ट पर इस पहली इंडियन ग्राण पी में सचिंता इंदूर सरे रेस को फ्लेक और किया अंगला 31 भारत ऑस्टिलिया की हाल ही में कि क्रिकिट सेंख्ला में किस एकलोवती भारती वाल लिवाज ने सतक लगाया तो याद रखिए बिराट को इलिए अप्शन सहीं दिसमर में बारत के एकलोवते वल्लेवाज ब्राट कोईली ने 116 रनों की सतक किये पारी खेली 132 भाई 69 राष्टी फिल्म पुरुसकारों में किसे सरफ्ष्ट अभिनेत्ती गोसित किया गया तो याद रखिए विद्ध्यावालन को बर्स 2011 में पिदर्सित फिल्मों के लिए किया घुज फिल्म सेड़ी की पुरुसकारों के लिए जीwe की अध्यक्सा रूह ने हट तंगडी थी जब कि गयर फीचर फिलमों की जूरी के अधिक्स निर्वाता नमीश सर्मा और सिनमा पर सब्स्ट्रिक्ट लेखन के लिए जूरी के अधिक्स तर विजय विजया मूले थी एक सो तैंटीस वाय सूची एक को सूची दो से समलिक करना है दो जार ग्यारे के अधिक्स पुरुषकार बजीता हैं यह समंद्द खेल है तो याद रखिए इसमें यह उप्सें सही है प्रिज्या सीधरन यह एं एथलीटिक्स सुनीर छेत्री एंध पुडबाल से राकेश राकेश कुमार हैं अपने कबड़ी से और विर्धावल खाड़े हैं तैतराकी से दोजाग्यारा के अरजिन पुर्षका निम्न को प्यदान किये गए जाहिर खान क्रिक्ट राहूल बनर जी तीरंदा जी फिर्चा सीधरन एथलीटिक्स ज्वालाक गुट्टा वेडमिंट शूरज सिंग मुक्यवाजी सुनील चित्री पुडवाल राक्षपाल सिंग होकी राकिश कुमार कबड़ी तेजसुनी सावंत निसाने बाजी वीजदहवाल तैराकी असीस कुमार जिमनास्टिक सौमदेव बर्मन टैनिस रविंदर सिंग उस्ती रभी कुमार भारतुलन विकास गोंड एथलिटिक्स संध्या रानी वुसूप पिसांद करमाकर तैराकी संजय कुमार तेजसुनी कबड़ी चोंतीस है उत्तर पिदेश बिदान सभा के दोजार चोड़े सोरी दोजार बारे के चुनाव में किस्तिनी मैलाइनर बाचत हुए तो याद रखिए तैस विदान सभा के लिए चुनाव साथ चड़ों में हुए आठ परवी ग्यारा परवी पंद्रा परवी उन्नीस परवी पचीस परवी अठाइस परवी तीन मार्च दोजार बारे में संपन हुए पिदेश में कोल 69.48 पिदेशां मत्दान हुए जो पिदेश के निर्वाचन इतियात में सरवादिक है फूर्ण सरवादिक मत्दान 1993 की विदान सभा चुनाव में हुआ था है जो 77.1337 सोरी विदान सभा की मत्रवना का काल 6 माज 212 को संपन हुए इस चुनाव में समाजी बादी पार्टी ने 224 सीटें जीत कर विदेशां सभा में संद इस पर्ष्ट परक्त किया है इस चुनाव में 5282 महला हैं चुनाव में तीजिन में 35 महला है चुनाव जीती एक इत्सो पैंटीस वाइब निम्लेकित में किसको बरस बारे में पदम विभुसन से समय निया गया तो याद रखे केजी सोबन मन्यम को बस दो जार बारे के गड़तन दिवस के उसर पर देश के फ्रवोच नियांग्रिक फुरसकार पदम फुरसकार तीन सेनियों के अर्था पदम बीवुसन पदम बुचत पदम सिरी जवए उतकर्ष्ट कोटी की विश्रिष्ट को फेलसिंकिा इस ब्रस बेस फिर्वोचेथ है प्रुसकार है फश्रिय को सथे मारियो डी मिरांडा एक कला काल्टूनिष्ट है गुआ की सव्वुपेन हजारी क्ला संगी तसम्कें डॉक्टर कातिला ग्रांतिला हस्तेमल संचे जिक्जा महराष्ट है टी टीबी राजिस राजिस और सेविल सेवा दिलीग है अब है हमारा 134 नहाटी जहां रेल मजट 212 के उनसा एक रेल कोज प्रेक्टरी तथा संग्राला इस्तावित किया जाना है निमलिकित में से किसका जनम इस्तान है तो याद रखिये हैं बकिम बकिम चंद चटरजी चटो चंद चटो बद्याए का बकिम चंद चटो बद्याए है कि सात्रवी जैनती पार उनके जनम इस्ताल अन्थाल पारा नहाटी पश्चन मगल में रेल कोज प्रेक्टरी तथा संग्राला कि स्थापना की उच्छना रेल बज़त दोजार वारतीरा में की गई कि 57 वाप चननन निम्लेके पत्कारों में किसकी अपनी आत्मकथा लखनुग वहाए शीयसक सिलिकी यह अप्सन है सब्सक्राइब करने के बाद सुचित किया गया एक को छोड़ कर बाकी सभी देश की प्राक्तिक पूंजी में समलित किये जाते हैं तो याद रखिए सडके में कि दिये गए विकल्पों बन जल और खने किसी भी देश की प्राक्तिक पूंजी होते हैं जबकि सडके प्राक्तिक पूंजी के अंतर नहीं आती है एक सोटालीश वाय निम्लिकित राज्यों में किसके द्वारां अपना अपना धन योजना पराम की गई तो सी ओप्राइवी ने आरम किया यह पनों की कटाई को रोखने के लिए पारम किया गया आंदोल था स्री शंदललाल बहुगणा था बहुगणा ठाथ है भी इस आंदोलन से प्योड़े हुए व्यक्ति थे इस आंदोलन की शुरुआत उन्नी सो देतर में तत्काली उत्रपदेश के वर्तमान उत्तराखंड के चमोली जिला की गोपेसुर नामक्दिस्तान में हुगा इसमें आंदोलन करता पेड़ों से चपकर उन्हें कटने से पादिर मुंबई में राष्टी मांसिक विकलांग ये शकंद्रावाद राष्टी दिश्टियन देहरा दून। चल्स्ताव नहीं सब्सक्राइब कौन सा पिछली सताब्दी में पितिवी के उस्तंताव में बिद्धी फिदर्सित करता है तो याद रखिए भी उप्सन 0.7 सब्सक्राइब करता है तो इसकी देख लेते हैं डारेक्ट नेलगरी उन्नी सचासी में नंदा देवी 1988 संदरवन 1989 कंचन जंगा दो जान में तो याद रखिए नेलगरी देख लिए नेलगरी उन्नी सफटान आगपुर में तो याद रखिए नागपुर में राष्टी परियावाय नेंग वांजन सथानग नागपुर में इसकी सथापना इन्टाउन में केंदीये लोक्स्वास्थ इंजिनिन इंग साही रूम में की गई सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने वाला पिच्छे पास्ते इसकी मारक चमता सब्सक्राइब करने वाले की वाला पिच्छे पास्ते इसकी मारक चमता चार पिक्सेपाद भी जाओ टैंक रोदी पिक्सेपाद भी कहा जाते हैं क्योंकि इसे एक बार दागने के वश्चात पुना निर्देशित करने कीवाज़ सकता नहीं रहती है पिनाक है यह मल्टी वेरल रॉकेट लॉंचर है स्वेदेशी तक्नीकी से डी आइडी हो दौरा विक्सित इस रॉकेट पे छेपन को ए आइडी पूरे में निर्मित किया गया है अपना है 148 काजी रंगा किसलिए का जाता है तो गेड़ा के लिए देश में संरक्षित रख्षित छेद नेटवाग में कुल 99 राष्टी है 515 वन जीव अब्यारण और 43 कंजर्वेशन रिजयब के बास सहत रूप से कुल 92.60 बर किलूमेटर छेट है जो कुल भूबाग का 4.64 पितीस सथ है फिस अनुन साब कजी रंगा राष्टी उद्यान जो की असौम में इस्तित है बिस के दो तहाई सिंग वाले गेड़े संरक्षित हैं इसमें एक सिंग वाले गेड़े के बल भात में पाई जाते हैं इसके सिंग के अंतर राष्टी बाजार में बारी कीमत होती है क्योंकि इ 1887 में फ्राम गेड़ा परियोजना के अंदर असम के मानसा ब्यारन में का बाकाजी रंगा उद्यान तितना पश्चे मंगाल का जाल्दा फारा ब्यारन गेड़ों की मुख सरण इसते लिए बरत्मा समय में देश में 991 राष्टी उद्यान 515 बन नजीब प्यारन एक सो नं करना संदीश बेजना चित बेजना संभाव एक सबचास बाएं लास्ट होमी भावा पुरुषकार के चित में विश्चे से उगदान के लिए दिया जाता है तो यह था हमारा यूपिश्य तो हजार वारा रहता परीच्छा का फश्ट लिए तो इसका एनलाइसिस करने की ब से 20-25 कुष्चन आते हैं हिस्ट्री हैसे लगवा 25 कुष्चन और फिर हमारा पॉलिटी है अठारा लगवा कुष्चन ररेंट से हर बार कभी विघ्यो पेंथीस के लगवा कुष्चन आते हैं और जियोगरफी इनवारेंड से आते हैं 20 और बाकी जुद्रना है पर अच्छा फोकस देना है क्योंकि जोग्रफी में लगवख 20 में से 15 सुला हर कोई कर लेता है कि भारत से जाना आदा है भारत के भूगों से जाना कुश्चन आता है चलिए अंगले लेक्षर में बात करेंगे कि दोजारतीरे का कारंबिक परिच्छा का पेपर